नमस्कार, मैं Archana Tiwari आप सभी का स्वागत करती हूं the Rajdharma पर। आज मैं आ पहुंची हूं गहलब गांव में, जो कि जाट बहुल्य गांव है। एक नैरेटिव ये भी सेट करने का प्रयास किया जा रहा है कि जो मुसलमानों ने वहां पे किया उनके साथ जाट हैं। उस नैरेटिव पे क्या कहते हैं जाट भाई? मैं
देखिए, जिस वक्त आप गहलव गांव में हैं, ये सहरावत पाल का बड़ा गांव है। हमारे छः सात गांव सहरावत पाल के हैं। बाकी ये गांव दस हज़ार की आबादी है, छब्बीस चौबीस पच्चीस बिरादरियाँ इस गांव में रहती हैं। मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोग भी रहते हैं, लेकिन बहुमत में यहाँ पर जाट ही हैं। और इस वक्त ये जो इंसिडेंट हुआ है, अब इसे सरकार का फेलियर कहें या जिस विचारधारा ने, जिस मानसिकता ने इस कृत्य को करवाया है, उसके खिलाफ और सरकार के खिलाफ यहाँ के जाटों में ज़बरदस्त रोष है, गुस्सा है। इंसाफ मिलना चाहिए उससे पहले कि ये समाज कोई स्टेप ले। आने वाली तेरह तारीख को यहाँ से बीस किलोमीटर दूर किरा गांव है, वहाँ पर जाट समाज की बहुत बड़ी पंचायत होने वाली है।
बहुत बड़ी पंचायत है,
बहुत बड़ी पंचायत है जो दिल्ली से लेकर के आगरा के बीच में जितने भी हिंदू समाज के लोग हैं वो सारे के सारे वहाँ इकट्ठा होने वाले हैं। और सरकार को सोचना चाहिए कि 50 किलोमीटर दिल्ली, नेशनल कैपिटल दिल्ली है, 50 किलोमीटर के रेडियस में इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाना, और यहाँ पर हमारा हिंदू मुस्लिम का जो भाईचारा है उसको गंगा जमुनी तहजीब का मिसाल दी जाती है उस चीज़ की। वो कौन सी विचारधारा है, वो कौन सी मानसिकता है जिसने ये काम करवाया? और सरकार इसमें फेल क्यों हुई? सरकार को पता है कि Social Media पे इस तरह के कमेंट चल रहे थे, इतनी बड़ी स्ट्रेस बनी हुई है, उसके बावजूद भी वहाँ के एसपी का छुट्टी पर चले जाना और इस वारदात को करा देना, जिसमें बच्चे भी शामिल थे, औरतें भी शामिल थी। और ये प्राचीन परंपरा है, वहाँ पर जलाभिषेक की यात्रा होती रहती है और उस सारे चीज़ को लेकर के 40 किलोमीटर हमसे Nuh पड़ता है। यहाँ के जाटों में ज़बरदस्त रोष है। अगर सरकार ने इस पर कोई स्टेप नहीं लिया तो ये जाट भी कुछ ना कुछ सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। वैसे जाट को बहुत शांत, सीरी और धीरी कौम कहा जाता है, लेकिन जब ये अपने आप पर आते हैं तो कुछ ना कुछ ये फिर कर जाते हैं। तो ये जाट बिल्कुल भी इनके भाइयों के साथ जो भी वहाँ पर गए थे, जो हुआ है उससे ज़बरदस्त रोष में है, ज़बरदस्त गुस्से में है।
गुस्से में है। आपने कहा कि आपकी बहुत बड़ी पंचायत जो है वो तेरह तारीख को होने जा रही है, तो क्या इस पंचायत का कोई फल मिलने वाला है? क्या फल मिलता है कि ऐसी पंचायत होती है फिर
जी, निश्चित निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर देखिए, इस देश का संविधान में कानून के साथ साथ एक प्रेशर ग्रुप्स का भी आपने पढ़ा होगा, तो प्रेशर ग्रुप्स भी एक चीज़ होती है। और हम सरकार को सीधा एक संदेश देना चाहते हैं, या तो आप कुछ कीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप फेल मान लिए जाएं पूरी तरीके से और समाज अपने हाथ में कानून ले। उस चीज़ को समाज चाहता नहीं है बिल्कुल भी। पहले भी वैसे हमारे इस क्षेत्र में 2014 अक्टूबर में एक छोटा सा इंसिडेंट हमारे हथीन के अंदर हुआ था। हमारे हथीन में बहुत सारे मुसलमान रहते हैं, यहाँ पर कोई ऐसी वारदात होती नहीं है, लेकिन अगर कुछ होता भी है तो यहाँ के लोग इकट्ठे होते हैं, पंचायतें हुई हैं, पहले भी कई बार ऐसे बातें हुई हैं और पंचायत हुई हैं तो उनके रिजल्ट भी निकले हैं, उसके रिजल्ट निकले हैं और इसका भी निकलेगा।
उसके रिजल्ट भी निकले?
सरकार को या तो कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, जो कार्रवाई है इस कार्रवाई से यहाँ का समाज बिल्कुल ही संतुष्ट नहीं है।
जो कार्रवाई हुई है, क्योंकि वो तो कहते हैं कि बुलडोज़र चला, हम लोगों ने लोगों को डेढ़ सौ लोगों से से ज़्यादा लोगों को हम लोगों ने गिरफ्तार किया, तो क्या उससे आप लोग संतुष्ट नहीं हैं?
जो कार्रवाई देखिए देखिए।
नहीं, कोई संतुष्टि नहीं है। उस बात से कोई संतुष्टि नहीं है। हमारी जो Khattar सरकार है, हमेशा से जब से Khattar मुख्यमंत्री रहा है, इसने नॉन जाट बनाया है, ये हरियाणा प्रदेश को नॉन जाट बनाया है मोदी जी तक पहुंच करके। ये बात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगी। ऐसी घटिया सोच, रिफ्यूजी, एक पंजाबी भाई साहब चुप, बकवास करने की जरूरत नहीं है। ये ऐसी पाले हैं, ये जाट समाज ऐसा है, हमेशा हमेशा से कुर्बानी दी है, हिंदू धर्म के ऊपर कुर्बानी दी है इन जाटों ने। मेरे रावतों में दादा कान्हा को दिल्ली तक खिंचवाया गया औरंगजेब ने और बलिदान दे दिया, लेकिन हिंदू धर्म को नहीं छोड़ा।
इस घटना ने आपके ऊपर क्या असर कर
इस घटना के ऊपर हमारा जाट समाज नहीं, पूरे हिंदू एक हो करके इन्हें जवाब देकर रहेंगे। या तो Khattar सरकार, बीजेपी सरकार इसका कोई समाधान निकाले तब संतुष्टि होगी, और समाधान नहीं निकाला तो ये नौजवान पीढ़ी, जब जब भी देश में क्रांति आई है, नौजवान पीढ़ी लाई है। मेरे ये मोमडन जो हैं, मिनी पाकिस्तान जो है Mewat के अंदर, यहाँ बांग्लादेशी जैसे, यहाँ पाकिस्तान जैसे गुप्तचर छुपे हुए हैं। Khattar सरकार पे आज तक कुछ नहीं हुआ, इन्होंने चूड़ियां पहन रखी हैं। योगी जैसे मुख्यमंत्री होने चाहिए, जहां कोई दंगे नहीं होते, यहां डेली दंगे होते हैं, यहां क्राइम होते हैं, बहन बेटियों से अत्याचार होते हैं, और ये रिफ्यूजी एक पंजाबी की तरह चुंदरी बेचते हैं। इसको जन कैसे मुख्यमंत्री बना दिया गया?
आप मुझे एक बात बताइए काका, योगी में और Khattar में कौन सी इच्छा शक्ति की कमी आपको लगती है?
जी हाँ, योगी जो हमारे आदित्यनाथ जी जो हैं, वो एक मार्शल कौम से जन्म है, यादव कौम से जन्म है, क्षत्रिय कौम से जन्म है, मैं बता सकता हूँ, सच्चाई कह सकता हूँ। और ये रिफ्यूजी जो हमारे, जिन्होंने इस हरियाणा प्रदेश को, प्रदेश को नॉन जाट बनाया या दफन करना चाहा या हमारे नौजवानों की शक्ति को दफन करना चाहता, कभी शक्ति दफन नहीं हुआ करती।
नहीं होता। चलिए हम और भी नहीं नहीं काका और भी बहुत सारे, हम और भी थोड़ा सा मुद्दों पे बात करते हैं।
एक सेकंड, एक सेकंड को टाइम दो।
जैसे आपसे मैं भाई साहब बात करूँगी, थोड़ा सा अगर आप आ गए हैं। जैसे ये घटना हुई Mewat की, है ना, तो इस पे क्या आपको लगता है, जैसे गोधरा में भी 2002 में ऐसा ही कुछ हुआ था कि वहाँ पे हिंदू जो वहाँ पे अ, कार सेवा करके आ रहे थे, उनके ट्रेनों में आग लगा दी गई थी, उस तरीके से दंगा उस तरीके से भड़का था। तो क्या ये Mewat की जो घटना है वो गोधरा जैसी मानी जा सकती है?
बिल्कुल आ, उसी की सिमिलर है। वो भी भक्त आ रहे थे अपनी यात्रा पूरी करके, यहाँ यात्रा शुरू होनी थी और उस समय उस पर अटैक किया गया, तो भक्तों को निशाना बनाया गया है। और जो वो भक्त थे वो ऐसा नहीं है कि भाई आ, वो वहाँ पे कोई विद्रोह करने के लिए गए हुए थे या वहाँ पे कोई आक्रमण करने के लिए गए हुए थे। अगर जैसा कि आजकल मीडिया पे, Social Media पे चल रहा है कि वो लड़ाई करने के लिए आए थे, अगर वो लड़ाई करने आते तो वो
उनके पास तलवारें भी थी, ये भी चल रहा है Social Media पर।
जैसा कि बताया जा रहा है कि तलवारें थी, तो वो कहाँ गई? इतनी सारे वीडियो हैं उनमें कहीं वो तलवारें दिखती नहीं है।
उन्होंने उन्होंने ही वीडियो वायरल कर रखी है। कहाँ है वो तलवारें, कहाँ है वो अवैध हथियार? हिंदुओं के पास तो कोई नहीं दिखे। वहाँ से गोलियाँ चल रही थी, ये पुलिस का भी कहना है, आईजी का भी कहना है कि गोलियाँ चल रही थी, उसके जवाब में हमने गोलियाँ चलवाई, आईजी ने भी चलवाई। तो जब ये तो स्पष्ट है कि भाई उन्होंने प्लान करके, प्री प्लान करके और उस पर अटैक किया। एक जो धार्मिक यात्रा जा रही थी और उसमें बच्चे भी थे, महिलाएं थे। कोई भी समाज इस बात का अगर जवाब दे दे कि कोई युद्ध करने के लिए जा रहा है तो वो महिलाओं को और बच्चों के लिए लेके जाएगा क्या?
आप लोग आप लोग जो है कि
कोई भी समाज युद्ध करने के लिए कोई जाएगा, जैसा उनका कहना है कि ये तो लड़ने के लिए ही आए थे, अगर ये यात्रा लड़ाई करने के लिए वहाँ गई थी तो माताओं को, बहनों को, बच्चों को लेके जाती क्या? बुजुर्गों को लेके जाती क्या?
अच्छा, मेरा एक सवाल मैंने बिट्टू बजरंगी से भी पूछा था, कल मैं उनका इंटरव्यू कर रही थी तो उनसे भी मैंने पूछा था, मैं आप लोगों से भी पूछ रही हूँ, अगर दोबारा जैसे जलाभिषेक होता है तो क्या आप लोग दोबारा जाएंगे वहाँ पे? क्योंकि एक गए थे।
लाखों की संख्या में जाएंगे, पहले हजारों में थे, इस बार लाखों की संख्या में जाएंगे, जाएंगे, यात्रा पूरी करेंगे। और हमारे जो मेव भाई हैं, जो हमारे स्थानीय मेव भाई हैं, ऐसा नहीं है पूरा समाज खराब है, मेव भाई हैं, उनसे हम आह्वान करेंगे कि वो आए और सुरक्षा में पुलिस की जगह वो खड़े हों, हम ऐसा आह्वान भी करेंगे।
आपको लगता है ऐसा सुरक्षा की जगह पे वो लोग खड़े होंगे?
ऐसा होगा। अभी आप देखना, अगली बार जब यात्रा निकलेगी तो फूल भी बरसाएंगे, जैसे कावड़ में होता है ना, ऐसे यहाँ भी होगा।
ऐसा क्या हो जाएगा?
जो ये
तो वहाँ पे तो योगी है ना, यहाँ पे तो Khattar है।
यहाँ पे यहाँ पे Khattar है, लेकिन पब्लिक तो योगी है, पब्लिक योगी है
पब्लिक योगी है यहाँ की।
तेरह तारीख की पंचायत।
कैसे योगी है काका यहाँ पे पब्लिक? आप योगी
यहाँ ऐसे योगी हैं जैसे उन्नीस से पहले हमारे जवाहर सिंह, महाराज सूरजमल, भरतपुर नरेश, जैसे दादा कान्हा के बारे में मैं बता रहा था, मोमडनों ने, औरंगजेब शासन ने उनको धर्म बदलने की बात कही, वो खींच करके दिल्ली चांदनी चौक धीरज पहाड़ी पे दफना तो दिए, लेकिन धर्म नहीं छोड़ा। यहाँ के ऐसे फौलाद जाट प्लस हिंदू, जाट प्लस हिंदू सारे हरियाणा प्रदेश में ऐसे बसते हैं। कैसे कितने Khattar आए और कितने चले गए यहाँ से। यहाँ हमेशा इतना रोष है, अगर हमें
मतलब Khattar जी से बड़ा रोष है आप लोगों को। ये हाँ,
जी।
न्याय नहीं मिला
देखिए, Khattar जी से रोष ये है
Khattar जी से रोष है।
तो देखना क्या होगा।
कि यात्रा को देखते हुए जो प्रिकॉशंस रखने चाहिए थी, जो तैयारी होनी चाहिए थी, वो नहीं की।
जी, कितने दंगे हुए हैं हरियाणा में।
उसके बाद ये पाँच पाँच छः छः घंटे तक इस वारदात का इंसिडेंट का चलना, और उसके बाद हजारों की संख्या में, और अभी आप कह रहे हैं कि डेढ़ सौ आदमी पकड़ लिए, दो सौ आदमी पकड़ लिए, हजारों की संख्या में वो भीड़ थी जिन्होंने पत्थर मारे हैं, गोली चलाई हैं, लठ मारे हैं, औरतों के साथ, बच्चों के साथ ये कृत्य किया है, वो हजारों की संख्या में थे। सौ दो सौ आदमियों को पकड़ने से संतुष्टि नहीं मिलेगी समाज।
अच्छा, मुझे एक मन में मेरे एक और सवाल आ रहा है कि जैसे आप लोग कह रहे हैं कि प्रेशर ग्रुप की तरह आप काम करेंगे, आपने मुझे बताया ना प्रेशर ग्रुप की तरह काम करेंगे, तो क्या प्रेशर आप सरकार के ऊपर बनाएंगे, कैसे बनाएंगे?
अब आप एक चीज़ बताइए, Khattar साहब किसने बिठाया उसको वहां पर? ये सरकार किसने बनाई है? सरकार पब्लिक ने बनाई है। ये पब्लिक उस सरकार को हटा भी सकती है और उसका एंटी, उसका जो सिग्नल है ना, उसका संकेत उनको अभी मिल जाएगा।
मतलब आप कह रहे हैं कि आप सरकार को गिराने में एक निर्णायक भूमिका निभाएंगे अगर नहीं करते।
बिल्कुल बिल्कुल, Khattar साहब को समझ लेना चाहिए, अगले अक्टूबर में हरियाणा असेंबली के इलेक्शन आ रहे हैं।
और अप्रैल मई में लोकसभा के इलेक्शन आ रहे हैं, अगर वो होश में नहीं आए ना तो जिस तरह कुर्सी पर बैठाएँ कुर्सी पर से उतार दिए जाएंगे, बीजेपी साफ कर दी जाएगी हरियाणा से।
आप मुझे एक बात बताइए, बीजेपी तो ये भी मूव कर सकती है ना कि Khattar को हटा दे, उनको हटा दे पार्टी में से और किसी और को मुख्यमंत्री बना दे।
देखिए, लड़ाई हमारी किसी पार्टी से नहीं है, हमें समाज के अंदर व्यवस्था सही चाहिए।
बहुत अच्छी बात
ऐसे लोग नहीं चाहिए जो यहाँ पर गड़बड़ी करें, गुंडागर्दी करें। योगी को मिसाल, यूपी हमारे पड़ोस का है, यहाँ से पंद्रह किलोमीटर हम चलते हैं तो यूपी लग जाता है। यूपी की हम मिसाल क्यों देते हैं? ऐसे थोड़ी नहीं है वहाँ पे भी बीजेपी का शासन है। योगी डिसीजन लेते हैं, निर्णय लेते हैं और उसको पूरा करते हैं।
जो विपक्षी हैं वो कहते हैं, और जो मैं जैसे Mewat के मैं गांव-गांव में भी घूम रही थी तो वो कहते हैं कि योगी आया तो हमारा तो सत्यानाश कर देगा, वो तो हम लोगों को बिल्कुल ऐसा करता है कि सांस नहीं लेने देगा।
जी नहीं,
फिर क्या करें?
जी जी नहीं, देखिए जी नहीं, देखिए ऐसा नहीं है। वहाँ के मुसलमानों से आप पूछ करके देखिए, योगी गोरखपुर को कितने ही बीसों सालों से वहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव, वहाँ
उनको गोरखपुर नहीं दिखता है, उनको दिखता है कि योगी जो है वो मुसलमानों पर बड़ा अत्याचार करता है, तो इसलिए मुझे वो नहीं चाहिए।
ये ये उनका भय है सिर्फ। वहाँ के मुसलमानों से पूछिए, योगी इंसाफ करता है। हम Khattar साहब से इंसाफ की बात कर रहे हैं, हम ये नहीं कहते कि वो प्रेशराइज करें, मुसलमानों को दबाएं, उनके साथ अन्याय करें। हम कहते हैं कि वो न्याय करें, वो इंसाफ करें, सही करें। जो गलत है उसको गलत बताएं और जो सही है उसको सही करें। ये जो हुआ है, योगी ऐसे थोड़ी नहीं कि मुसलमानों की गर्दन काट रहे हैं।
अभी अगर योगी जी होते तो क्या करते?
योगी जी अगर योगी जी अगर होते तो पहली बात तो ये है कि इस तरह का इंसिडेंट होता ही नहीं।
होता ही नहीं।
इस त, ये जो या, ये जो यात्रा निकली है, इस यात्रा पर इस तरह की तैयारी होती कि ऐसा ऐसा कोई हादसा होता ही नहीं।
आपसे भी आके पूछूंगी।
वहाँ पर पत्थरों की बजाय फूलों की बारिश होती। हमारे गांव से सैकड़ों बच्चे भी कावड़ लेकर के आए हैं हरिद्वार से। कुछ पैदल वाले वैसे थे जो दस बारह दिन में चल करके आते हैं, और कुछ दो यात्राएं हमारी डीजे वाली गई थी, और वो सारे के सारे बता रहे हैं कि हेलीकॉप्टर से तो फूल सरकार ने बरसाई हैं, लेकिन रास्ते में मिलने वाले मुस्लिमों ने भी उस पर पुष्प, पुष्पों की वर्षा की, फूलों की वर्षा की है।
लेकिन मेवाती भी कह रहे थे, जो वहाँ पे Mewat के जो लोग, मैं उन लोगों से बात की, वो भी कह रहे थे कि जिस सावन का देख लीजिए, हम लोगों ने तो क्या पुष्प वर्षा की थी जो सावन में जो कावड़ लेके जाते हैं, लेकिन इस बार जो है मोनू मानेसर और बजरंगी बिट्टू बजरंगी की तरफ से गलती हुई, तो इस वजह से हम लोगों ने ऐसा किया है।
ऐसा देखिए, ऐसा है जी, बिट्टू जहाँ तक मोनू मानेसर की बात है, दस बारह साल से वो गोरक्षा दल में लगा हुआ, गहलब के अंदर भी गौशाला है।
जीजा बोल दिया। अच्छा,
हमारे यहाँ पर तीन पाल हैं बड़ी, डागर पाल, रावत पाल और सहरावत पाल।
अच्छा,
जाट बहुल हैं। दो गौशाला हैं हथीन के अंदर, पूरे पलवल डिस्ट्रिक्ट के अंदर दस गौशाला हैं जो हरियाणा गौ सेवा आयोग के अंदर रजिस्टर्ड हैं। यहाँ पर गोरक्षा भी होती है, गौ की सेवा भी होती है। मोनू मानेसर भी उसी काम में लगा हुआ है। प्रॉब्लम इनको इससे है कि भाई हमें गलत काम, मुसलमानों को प्रॉब्लम नहीं है मोनू से, उन तस्करों को प्रॉब्लम है जो तस्कर गलत काम करते हैं। ये मसला हिंदू और मुसलमान का है ही नहीं, ये मसला तो है बदमाशी का, गलत काम करने वालों का और उनको रोकने वालों का। मसला हिंदू मुसलमान का नहीं है ये।
ये इन्होंने एक बहुत अच्छा नैरेटिव जो है वो हम लोगों को समझाने का प्रयास किया है, बताने का प्रयास किया है। जो Mewat की घटना हुई है वो हिंदू मुसलमान की घटना है ही नहीं। जिनको प्रॉब्लम है गौ तस्करों को, उन लोगों को सिर्फ और सिर्फ मोनू मानेसर जैसे लोगों से दिक्कत हो रही है, तो इस वजह से ये पूरा कांड किया गया। ये कोई मैसेज देने का प्रयास किया गया है क्या Mewat की घटना के बाद? आपको क्या लगता है, क्योंकि आप उस घटना में शामिल थे, मैं इसलिए पूछ रही हूँ।
देखिए, ये मैसेज दिया गया है कि एक साइबर थाने को आग लगाना, थाने में तो कोई कुछ नहीं कर रहा था, साइबर थाने में इन्होंने जो ऑनलाइन जो ठगी करी हुई है उन सब का रिकॉर्ड, उन सब का रिकॉर्ड साइबर थाने में था।
हाँ। हाँ।
उन उस थाने को क्यों आग लगा दिया? वो सारा रिकॉर्ड इन्होंने कंप्यूटर फाइलें सब की सब उनको आग लगाकर जला दिया। एक तो ये मैसेज हो गया, हमारे खिलाफ जो भी कार्रवाई करेगा उसको हम नहीं छोड़ेंगे। हमारे यहाँ पर कोई भी धार्मिक ऐसा कार्य होगा जो हमारी मानसिकता से दूर होगा उसको हम नहीं होने देंगे। यहाँ तक कि, यहाँ तक कि आप ये कह रहे हो ना, आप जो मोनू और बिट्टू बजरंगी की बात जो कर रहे हो, बिट्टू बजरंगी का भी आपने, मैंने वीडियो देखा है, जो बिट्टू बजरंगी ये खुद नहीं कहता कि भैया मैं, मैं ससुराल में आ रहा हूँ, मैं ये आ रहा हूँ, वो आ रहा हूँ।
पीछे से एक आता है, वो वीडियो बहुत वायरल हुआ है। चलिए अब इस वीडियो को हम लोग कंक्लूड करते हैं, समापन करते हैं। दो चार पॉइंट जो मैं यहाँ पे जब लोगों से मैंने बात किया तो समझने का प्रयास किया और समझ में भी आया कि तेरह तारीख को कौन से गांव में है भाई साहब?
ये किरा गांव पड़ता है, किरा गांव पड़ता है जी, किरा।
केरा, केरा गांव जो है वहाँ पे एक पंचायत होने वाली है सर्व हिंदू समाज की, जिसमें आ?
नूह का किरा, नूह का किरा गाँव है।
Nuh का केरा गांव, और ये Nuh का ही केरा गांव है, Nuh डिस्ट्रिक्ट का केरा गांव है, जहां पे सर्व हिंदू समाज का एक पंचायत होने वाला है, जिसके अंदर मुख्य मांग ये लोग रखने वाले हैं कि जो भी लोग उसमें सम्मिलित थे उसकी कार्रवाई हो। और क्या मांग रखने वाले हैं आप लोग? मांग क्या क्या है?
देखिए, मांग हमारी यही है कि जो गलत हुआ है, जिन लोगों ने गलत किया है, निर्दोष को किसी को सरकार प्रशासन दंडित ना करे और जो दोषी हैं, जितने भी दोषी हैं, उनको ढूंढ करके निकाला जाए, उनको पूरा दंड दिया जाए और इस जो ये इंसिडेंट हुआ है, वारदात हुई है, इसको पूरे तरीके से न्याय और इंसाफ तक पहुंचाया जाए और इस समाज को संतुष्ट किया जाए।
इस समाज को संतुष्ट किया जाए। और तीसरी इन्होंने ये बात बताई कि ये जो लड़ाई थी वो हिंदू मुसलमान की नहीं थी, किसी को किसी से दिक्कत थी तो उस वजह से ये Mewat की घटना घटित हुई। तो इसी के साथ मैं धन्यवाद करती हूँ।